So a quick music theory hack for all the musicians सबसे पहले हम लोग basic C major chord की shape देखेंगे अगर यहाँ पे आप middle note को एक step पीछे ले जाओ तो यह बन गई आपकी C minor chord और यही पे अगर हम लोग middle note को एक step आगे ले जाएं यह बन गई आपकी C sus 4 chord और यही पे अगर हम लोग middle note को दो steps नीचे ले जाएं क्या बात है यह है आपकी C sus 2 chord और इसी के साथ साथ अगर middle note को दो steps आगे ले जाएं यह chord हो गई आपकी C sus sharp 4 chord